नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET class शुरू हो गई है। क्लास नंबर एट पे हम पहुंच चुके हैं। विषय अनुसार महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर हैं दोस्तों। यह पीटी के माध्यम से फार्मासिस्ट, एएनएम, लैब टेक्नीशियन, लेखपाल, अन्य भर्ती परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसके लिए जो है दोस्तों क्लास चल रही है। सात तक हो गए हैं, सात क्लास हो गया है दोस्तों, आठवां क्लास चल रहा है। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, सभी क्लास आपको मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों सात क्लास तक हो गया है, आठवां क्लास है भारत का स्वतंत्रता संघर्ष। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं देख लिया जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना दिसंबर अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने किया था। इसको रट लीजिएगा दोस्तों, पूछा गया क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने अठारह सौ पचासी में की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में आयोजित किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, इसको भी रट लीजिएगा दोस्तों। अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन रही? एनी बेसेंट रही। ये जितना बता रहा हूँ दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है और यही लेवल आपका रहेगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। महात्मा गांधी ने मात्र एक वर्ष, एक बार वर्ष में उन्नीस सौ चौबीस में कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। पूछा गया है कितने, कितनी बार महात्मा गांधी ने जो है कांग्रेस के अध्यक्षता ली थी? केवल एक बार, वो भी बेलगांव वाले में। वर्ष उन्नीस सौ अड़तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने ली थी। उन्नीस सौ चौबीस वाला जो था महात्मा गांधी जी ने लिया था और अड़तीस वाला अधिवेशन जो है सुभाष चंद्र बोस ने लिया था। दोस्तों जन गण मन को पहली बार वर्ष उन्नीस सौ ग्यारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया। बाल गंगाधर तिलक ने कांग्रेस को अनुनय विनय और विरोध की राजनीति करने वाली संस्था कहा था। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक भी कहा गया है। गरम दल के प्रमुख नेताओं में बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, अरविंद घोष आदि प्रमुख रहे गरम दल में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। इन्होंने अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के इलाहाबाद अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। स्वतंत्र मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, यह शब्द किसने दिया था दोस्तों? बाल गंगाधर तिलक ने दिया था, रट लीजिएगा। पंजाब केसरी का खिताब लाला लाजपत राय को दिया गया था।
Grand old man of India के नाम से, उपनाम से किसको जानते हैं दोस्तों? दादा भाई नौरोजी को, इसको भी याद कर लीजिएगा। सीमांत गांधी, इसको भी याद कर लीजिए दोस्तों। सीमांत गांधी के उपनाम से खान अब्दुल गफ्फार खान को माना जाता है। अंत्योदय का विचार सर्वप्रथम महात्मा गांधी ने दिया था। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता के नाम से सुभाष चंद्र बोस ने संबोधित किया था। पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों यह सब। भारत में क्रांतिकारी आंदोलन से कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं वह देख लेते हैं। क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन अभिनव भारत का गठन वी डी सावरकर ने किया था। मित्र मेला नामक संघ को वी डी सावरकर ने प्रारंभ किया था। क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना अक्टूबर 1924 में कानपुर में की गई थी। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष सचिंद्र सचिंद्र नाथ सन्याल ने थे, थे तथा अन्य सदस्य राम प्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, योगेंद्र योगेश चंद्र चटर्जी तथा चंद्रशेखर आजाद भी रहे हैं। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक अध्यक्ष हैं। काकोरी षड्यंत्र केस में 9 अगस्त 1925 को हुआ था। दोस्तों काकोरी कांड आप लोग जानते ही हैं, लखनऊ के आगे एक स्टेशन है काकोरी, वही वाला है दोस्तों। काकोरी षड्यंत्र जो हुआ था 9 अगस्त 1925 को हुआ था। काकोरी षड्यंत्र में राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खान और रोशन लाल तथा राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी की सजा दी गई थी। काकोरी षड्यंत्र में फांसी की सजा से चंद्रशेखर आजाद बच गए थे। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1928 में चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में हुई थी। प्रसिद्ध नारा इनकलाब जिंदाबाद हसरत मोहानी ने दिया था। दोस्तों अक्सर पूछा जाता है कि इनकलाब जिंदाबाद तो लोग भगत सिंह को लगा देते हैं, लेकिन भगत सिंह केवल लोकप्रिय बनाए थे दोस्तों इसको कह करके। प्रसिद्ध नारा इनकलाब जिंदाबाद जो रहा दोस्तों हसरत मोहानी ने दिया था और भगत सिंह ने लोकप्रिय इसको बनाया था। दोस्तों भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को सॉन्डर्स हत्या के कारण 23 मार्च 1931 को फांसी की सजा दी गई थी। अक्सर 23 मार्च का जब दिन आता है दोस्तों बहुत ही दुखदाई टाइप का जैसे रहता है। भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को सॉन्डर्स हत्या में जो है 1931 को फांसी की सजा दी गई थी। स्वतंत्रता संग्राम में सबसे कम आयु के शहीद जो रहे खुदीराम बोस थे। चटगांव शस्त्रागार पर धावा 18 अप्रैल 1930 को सूर्य सेन के नेतृत्व में आयोजित किया गया था। जेल में भूख हड़ताल के कारण जतिन दास की मृत्यु हुई थी। अक्सर पूछा जाता है कि भूख किस जतिन दास की मृत्यु कैसे हुई थी, तो जेल में भूख हड़ताल के कारण। बीना दास ने दीक्षांत समारोह में उपाधि ग्रहण करते समय गवर्नर पर गोली चलाई थी। अब दोस्तों यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि गवर्नर पर गोली जो रहे किसने चलाई थी? तो बीना दास ने। लंदन में Indian Home Rule Society Shyam ji Krishna Varma ने प्रारंभ किया था। गदर पार्टी के संस्थापक स्थापना 1913 में हुई थी और कहाँ पर दोस्तों हुई थी? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में की गई थी। मैडम भीकाजी रुस्तम कामा पूरा नाम है, नहीं दूसरा दोस्तों खाली पूछा जाता है मैडम भीकाजी कामा। तो दोस्तों मैडम भी, मैडम भीकाजी रुस्तम, मैडम भीकाजी रुस्तम कामा को भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है। राजा महेंद्र प्रताप ने काबुल, मतलब जो अफगानिस्तान में है, भारत की पहली अस्थायी सरकार का गठन किया था। इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस ने की थी। दोस्तों बंगाल विभाजन विभाजन एवं स्वदेशी आंदोलन से कौन-कौन क्वेश्चन बनते हैं उसको देख लिया जाता है। बंगाल विभाजन 1905 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया था। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल विभाजन प्रभावी हो गया था। इस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है शोक दिवस वाला। रविंद्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो बंगाल विभाजन हुआ था। दोस्तों बंगाल विभाजन के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया था। यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सर्वप्रथम कृष्ण कुमार मित्र ने दिया था। भारतीयों के विरोध के कारण बंगाल का पुनः वर्ष 1911 में एकीकृत किया गया। रविंद्रनाथ टैगोर स्वदेशी आंदोलन के आलोचक थे। वर्ष 1905 के बनारस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों यह। स्वराज को बतौर राष्ट्रीय मांग के तौर पर पहली बार दादा भाई नौरोजी ने वर्ष 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में रखा था। स्वराज का प्रस्ताव वर्ष 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पारित भी किया गया। गरम और नरम दल के रूप में कांग्रेस का विभाजन वर्ष 1907 में सूरत में कांग्रेस में कांग्रेस अधिवेशन में हुआ था। वर्ष 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष कौन रहे? आर बी घोष रहे दोस्तों। मुस्लिम लीग का गठन दिसंबर 1906 में ढाका में हुआ था, जो बांग्लादेश में है। मुस्लिम लीग के संस्थापक नवाब सलीमुल्लाह थे दोस्तों। मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष आगा खां थे तथा मुस्लिम लीग का मुख्यालय कहाँ? लखनऊ था। वर्ष 1908 में मुस्लिम लीग के, के एक शाखा की स्थापना लंदन में सैयद अमीर अली ने किया था।
मिर्ले मांटो बिल वर्ष 1909 में पारित किया गया था। इसके अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था करना था। दिल्ली भारत की राजधानी वर्ष 1911 में बनी थी तथा उसका स्थानांतरण कलकत्ता से दिल्ली 1912 में हुआ था। दिसंबर 1916 में लखनऊ में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता ए सी मजुमदार ने किया था। गांधी एवं उनके आंदोलन देख लेते हैं दोस्तों, इससे भी क्वेश्चन बहुत बनते हैं। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। 4 सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को महात्मा गांधी कानून की पढ़ाई के लिए लंदन गए थे। गांधी जी वर्ष अठारह सौ तिरानवे में एक केस की पैरवी के लिए दक्षिण अफ्रीका चले गए थे। दक्षिण अफ्रीका में अंग्रेजों की रंगभेदी की नीति के विरुद्ध आंदोलन प्रारंभ किया गया था। अठारह सौ चौरानवे में गांधी जी ने नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना दक्षिण अफ्रीका में की थी। गांधी जी ने पहली बार 1901 में कलकत्ता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया था। दिसंबर 1902 में गांधी जी पुनः दक्षिण अफ्रीका चले गए। वर्ष उन्नीस सौ चार में गांधी जी ने डरबन में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी। इंडियन ओपिनियन नामक अखबार गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में निकाला था। महात्मा गांधी दार्शनिक अराजक अराजकतावाद के समर्थक थे। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले रहे। दोस्तों, यह भी पूछा गया क्वेश्चन है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से जनवरी 1915 में भारत लौटे। महात्मा गांधी ने 1915 में अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना भी की, जिसे सत्याग्रह आश्रम कहा जाता है। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह महात्मा गांधी ने ही प्रारंभ किया था। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सत्याग्रह सत्याग्रह वर्ष 1917 में चंपारण में किया था। पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम सत्याग्रह कहाँ पर था? चंपारण में 1917 में हुआ था। महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने चंपारण सत्याग्रह के सफल नेतृत्व के कारण प्रदान की। गांधी ने गांधी जी ने अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन वर्ष 1918 में चलाया तथा पहली बार भूख हड़ताल भी प्रारंभ किया। खेड़ा सत्याग्रह खेड़ा सत्याग्रह गांधी जी ने वर्ष 1918 में प्रारंभ किया था। गांधी जी ने वर्ष 1919 में पारित रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा था। रॉलेट एक्ट को बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून कहा जाता है रॉलेट एक्ट को। तीन कठिया प्रथा के विरुद्ध चंपारण में आंदोलन गांधी जी ने शुरू किया था। रट लीजिएगा दोस्तों। गांधी जी का चंपारण आंदोलन नील कर्मियों के समस्याओं के समाधान हेतु प्रारंभ किया था। तीन कठिया प्रथा के अंतर्गत किसानों को तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करनी पड़ती थी। गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह का विरोध एन जी रंगा ने किया था। Rowlatt Act viceroy Lord Chelmsford के समय पारित हुआ था। अखिल भारतीय राजनीति राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम रॉलेट एक्ट के विरुद्ध वर्ष 1919 में सत्य प्रारंभ प्रारंभ सत्याग्रह था।
रॉलेट एक्ट के विरोध में लगान न देने का आंदोलन स्वामी श्रद्धानंद ने चलाया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। रट लीजिएगा दोस्तों, यह पूछा गया क्वेश्चन। जलियांवाला बाग अमृतसर में स्थित है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि को लौटा दिया था। अक्सर पूछा गया है कि नाइटहुड की उपाधि क्यों लौटा दी थी रविन्द्रनाथ टैगोर ने, तो जलियांवाला बाग हत्याकांड में। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में शंकरन नायर ने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए ब्रिटिश सरकार ने हंटर कमीशन का गठन किया। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार माइकल ओ डायर की हत्या उधम सिंह ने लंदन में किया था। दोस्तों, जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय में भारत वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। खिलाफत आंदोलन एवं असहयोग आंदोलन से जो प्रश्न बनते हैं वह देख लिए जाते हैं दोस्तों। सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। वीडियो को शेयर करते रहिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। खिलाफत आंदोलन मौलिक रूप से एक धार्मिक आंदोलन था। वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष महात्मा गांधी को चुना गया था। खिलाफत आंदोलन का विरोध मोहम्मद अली जिन्ना को किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन एक अगस्त उन्नीस सौ बीस को प्रारंभ किया। वर्ष उन्नीस सौ बीस के नागपुर में सम्मेलन कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन असहयोग के प्रस्ताव को सी आर दास मतलब चितरंजन दास ने प्रस्तावित किया था। असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन था। एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति का लक्ष्य असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी ने निर्धारित किया था। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन के दौरान केसर ए हिंद की उपाधि त्याग दी थी। बाल गंगाधर तिलक ने असहयोग आंदोलन को अपना समर्थन दिया था, किंतु इस आंदोलन के प्रारंभ होने के पूर्व ही तिलक की मृत्यु हो गई थी। चौरी चौरा कांड चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को घटित हुआ था। चौरी चौरा हत्याकांड के पश्चात गांधी जी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया था। चौरी चौरा कांड के समय गांधी जी बरदोली में थे। उस समय असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को रविंद्रनाथ टैगोर ने निठुर बर्बाद कहा था। स्वराज पार्टी से क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों वह देख लेते हैं। स्वराज पार्टी की स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ तेईस में इलाहाबाद में चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। वर्ष उन्नीस सौ पच्चीस में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष विट्ठल भाई पटेल निर्वाचित किए गए थे। चितरंजन दास को देशबंधु के नाम से भी जाना जाता है, रट लीजिएगा दोस्तों इसको। अब साइमन कमीशन से कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं वह भी देख लेते हैं दोस्तों। और साइमन कमीशन को दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में आप लोग को मैं बताऊंगा डिटेल में इसका कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों और एक लाइक करिएगा। धन्यवाद।